Hello friends, welcome back to studykar. मैं हूं आपका दोस्त प्रभाकर। मध्य प्रदेश के 2000 से अधिक प्रश्नों की इस सीरीज में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज का जो हमारा टॉपिक है वो है मध्य प्रदेश की सामान्य जानकारी। तो दोस्तों, मध्य प्रदेश की सामान्य जानकारी का यह पार्ट टू है। इससे पहले हमने पार्ट वन को डिस्कस किया था। अगर आपने अभी तक वो लेक्चर नहीं देखा है तो उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आसानी से आप वहां से उसको देख सकते हैं। अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं मध्य प्रदेश के, जैसे MPPSC, MPSI, police, पटवारी या अन्य कोई एग्जाम, तो उसके लिए ये लेक्चर बहुत इंपॉर्टेंट है। ये सीरीज ही बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों। तो आप इस सीरीज के साथ जरूर बने रहें और अपने दोस्तों को जरूर शेयर कर दें। अगर आपने अभी तक studykar को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकॉन जरूर दबा लें। pdf के लिए Telegram Channel ज्वाइन करना होगा, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, तो आप वहां से pdf आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं। चलिए फ्रेंड्स, पहला क्वेश्चन डिस्कस करते हैं, ध्यान से सुनिएगा। पहला क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश योजना मंडल के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? आंसर है प्रकाश चंद्र सेठी। दोस्तों, प्रकाश चंद्र सेठी मध्य प्रदेश के आठवें मुख्यमंत्री थे, जिनका कार्यकाल 29 जनवरी 1972 से 22 दिसंबर 1975 तक था। इसके अलावा वो भारत के गृह मंत्री के रूप में भी काम कर चुके हैं। तो उन्होंने 1982 से उन्नीस सौ चौरासी तक भारत के गृह मंत्री के रूप में भी काम किया है। उनका जन्म हुआ था झालरापाटन, झालावाड़, राजस्थान में। मध्य प्रदेश में योजना मंडल का गठन 24 अक्टूबर 1972 को किया गया था और जो मुख्यमंत्री होते हैं वह इसके पदेन अध्यक्ष होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश की सीमा का अधिकांश भाग किस राज्य से मिला हुआ है? आंसर होगा इसका उत्तर प्रदेश। दोस्तों, मध्य प्रदेश की सीमा कितने राज्यों से मिलती है सबको पता है, पांच राज्यों से मिलती है। कौन कौन से राज्य हैं? महाराष्ट्र, गुजरात, राजस्थान, उत्तर प्रदेश और छत्तीसगढ़। तो दोस्तों, इन राज्यों में सबसे अधिक सीमा उत्तर प्रदेश से मिलती है और सबसे कम सीमा जो है वो किस राज्य से मिलती है? गुजरात से। तो ये पॉइंट आप नोट करते जाइएगा, इस प्रकार के क्वेश्चन भी पूछे जाते हैं एग्जाम में। अगला क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश में विद्युत उत्पादन कब से प्रारंभ हुआ? तो मध्य प्रदेश में विद्युत उत्पादन 1905 से प्रारंभ हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश के बीच से गुजरने वाली कर्क रेखा किस नदी के समानांतर होकर गुजरती है? तो आंसर होगा इसका नर्मदा। दोस्तों, नर्मदा नदी जो है वो मध्य प्रदेश के अनूपपुर डिस्ट्रिक्ट से निकलती है। किस डिस्ट्रिक्ट से दोस्तों? अनूपपुर डिस्ट्रिक्ट से, ठीक है। और अनूपपुर डिस्ट्रिक्ट से निकलते हुए ये पूर्व से पश्चिम की ओर जाती है और इस प्रकार से कर्क रेखा गुजरती है। तो ये जो कर्क रेखा है दोस्तों, ये नर्मदा नदी के समानांतर है। तो याद रखिएगा, जो नर्मदा नदी है और जो कर्क रेखा है वो एक दूसरे के समानांतर है।
ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। किसके उत्पादन में मध्य प्रदेश का देश में प्रथम स्थान नहीं है? ऑप्शन है दलहन, सोयाबीन, कपास और चना। इसका आंसर होगा कपास। मध्य प्रदेश का कपास के उत्पादन में देश में प्रथम स्थान नहीं है। बाकी दलहन, सोयाबीन और चना के उत्पादन में मध्य प्रदेश पहले स्थान पर है, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश के एकमात्र जिले का नाम क्या है जहां पर अफीम का उत्पादन किया जाता है? तो मध्य प्रदेश में अफीम का उत्पादन किया जाता है मंदसौर जिले में। किस जिले में? मंदसौर जिले में। अगला क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश के किस दुर्ग को भारत का जिब्राल्टर की संज्ञा दी जाती है? तो भारत का जिब्राल्टर किसे कहा जाता है? ग्वालियर के दुर्ग को। चलिए तो ग्वालियर के दुर्ग से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट डिस्कस करते हैं। तो दोस्तों, ग्वालियर के दुर्ग को पांचवी और छठी शताब्दी में बनवाया गया था। किसके द्वारा? राजा सूरज सेन के द्वारा, जो कि कछवाहा राजपूत शासक थे। किस सामग्री का उपयोग किया गया है इसमें? तो बलुआ पत्थर और सुर्खी चूना का उपयोग किया गया है। दोस्तों, नौवीं शताब्दी में राजा मानसिंह तोमर ने ग्वालियर के दुर्ग में मान मंदिर महल का निर्माण करवाया था। इस दुर्ग में एक छोटा सा मंदिर है जिसकी दीवार पर शून्य बनाया गया है, जो कि शून्य के लेखन का दूसरा सबसे पुराना ज्ञात उदाहरण है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश में पंचायत राज व्यवस्था का कौन सा ढांचा अपनाया गया है? तो मध्य प्रदेश में जो पंचायती राज व्यवस्था है वो त्रिस्तरीय है, यानी तीन स्तर है, जैसे ग्राम पंचायत, जनपद पंचायत, जिला पंचायत। तो ग्राम पंचायत पहला स्तर, दूसरा स्तर जनपद पंचायत और तीसरा स्तर है जिला पंचायत। दोस्तों, तिहत्तरवां संविधान संशोधन लागू करने वाला प्रथम राज्य कौन है? मध्य प्रदेश। अगर हम तिहत्तरवें संविधान संशोधन की बात करें तो यह पंचायती राज व्यवस्था से रिलेटेड था और इसको लागू करने वाला प्रथम राज्य मध्य प्रदेश। 26 जनवरी 2001 को मध्य प्रदेश में ग्राम स्वराज योजना भी लागू की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश का ज्यामितीय आकार लगभग कैसा है? तो दोस्तों, मध्य प्रदेश के जब हम मैप को देखते हैं तो मध्य प्रदेश का मैप हमें आयताकार दिखाई देता है। ठीक है, तो मध्य प्रदेश का उत्तर से दक्षिण की ओर विस्तार कितना है? 605 किलोमीटर है, यानी उत्तर से लेकर के दक्षिण तक जो विस्तार है वो कितना है? 605 किलोमीटर। और पूर्व से पश्चिम की ओर विस्तार कितना है मध्य प्रदेश का? तो वो है 805 किलोमीटर। कितना है दोस्तों? 805 किलोमीटर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश के किस स्थान को पृथ्वी का केंद्र बिंदु माना जाता है? आंसर होगा मंगलनाथ। दोस्तों, कुछ और केंद्र बिंदु है मध्य प्रदेश में, उनको भी डिस्कस कर लेते हैं। अखंड भारत का केंद्र बिंदु है बरसाली बैतूल। अविभाजित भारत का केंद्र बिंदु है करौंदी कटनी। वर्तमान भारत का केंद्र बिंदु है विदिशा।
मध्य प्रदेश का केंद्र बिंदु है सागर। तो ये सभी पॉइंट भी आप नोट करिएगा, ये ऐसे क्वेश्चन भी एग्जाम में पूछे जाते हैं। अगर आपको लेक्चर पसंद आ रहा है तो लाइक कर दे और शेयर कर दे सभी दोस्तों को। चलिए फ्रेंड्स, अगला क्वेश्चन देखते हैं। मध्य प्रदेश का क्षेत्रफल देश के क्षेत्रफल का कितने प्रतिशत है? तो आंसर है नौ दशमलव तीन आठ प्रतिशत। यानी दोस्तों जो मध्य प्रदेश का क्षेत्रफल है वो देश के क्षेत्रफल का नौ दशमलव तीन आठ प्रतिशत है। मध्य प्रदेश का कुल क्षेत्रफल कितना है? तीन लाख बयासी हजार दो सौ बावन वर्ग किलोमीटर। और क्षेत्रफल की दृष्टि से मध्य प्रदेश का पूरे देश में दूसरा स्थान है, पहला स्थान है राजस्थान का और तीसरा स्थान है महाराष्ट्र का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत की मानक समय रेखा बयासी डिग्री तीस इंच पूर्वी देशांतर मध्य प्रदेश के किस जिले से गुजरती है? यानी दोस्तों जो देशांतर रेखाएं होती हैं पृथ्वी में वो उत्तर से दक्षिण की ओर होती हैं। ठीक है दोस्तों, याद रखिएगा, उत्तर से दक्षिण की ओर जो रेखाएं होती हैं वो कौन सी रेखाएं कहलाती हैं पृथ्वी पर? देशांतर रेखाएं कहलाती हैं। तो बयासी डिग्री और 30 इंच पूर्वी देशांतर जो है वो किस जिले से होकर गुजरती है मध्य प्रदेश के? तो वो गुजरती है सिंगरौली से। कहां से दोस्तों? सिंगरौली से। ठीक है, तो याद रखिएगा बयासी डिग्री 30 इंच पूर्वी देशांतर रेखा जो है वो मध्य प्रदेश के किस जिले से गुजरती है? सिंगरौली से गुजरती है। अगला क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश के पूर्वी और पश्चिमी सीमांत में लगभग कितने मिनट का अंतर है? यानी दोस्तों जो मध्य प्रदेश का पूर्वी पॉइंट है और जो मध्य प्रदेश का पश्चिमी पॉइंट है, इन दोनों पॉइंटों में कितने मिनट का अंतर है? तो आंसर होगा इसका लगभग 34 मिनट का। कितना है दोस्तों? 34 मिनट का। अब याद रखिएगा कि मध्य प्रदेश का जो पूर्वी जिला है वो है सिंगरौली। क्या है? सिंगरौली। और पश्चिमी जिला कौन सा है? अलीराजपुर। कौन सा है दोस्तों? अलीराजपुर। ठीक है, तो जो सिंगरौली है दोस्तों, सिंगरौली में अलीराजपुर से लगभग 30 मिनट पहले सूर्योदय होता है। कितने मिनट पहले दोस्तों? 30 मिनट पहले। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, छत्तीसगढ़ और उत्तर प्रदेश की सीमा से लगने वाला मध्य प्रदेश का जिला कौन सा है? यानी वह कौन सा जिला है मध्य प्रदेश का जो कि छत्तीसगढ़ से भी लगता है और उत्तर प्रदेश से भी अपनी सीमा बनाता है? तो इसका आंसर है सिंगरौली। ठीक है, अब उत्तर प्रदेश की सीमा से लगने वाले मध्य प्रदेश के कौन-कौन से जिले हैं? मुरैना, भिंड, दतिया, शिवपुरी, अशोकनगर, सागर, टीकमगढ़, निवाड़ी, छतरपुर, पन्ना, सतना, रीवा और सिंगरौली। छत्तीसगढ़ की सीमा से कौन से जिले लगते हैं मध्य प्रदेश के? सिंगरौली, सीधी, शहडोल, अनूपपुर, डिंडोरी और बालाघाट।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा जिला किसी भी राज्य की सीमा को स्पर्श नहीं करता है? तो दोस्तों आपके सामने ऑप्शन है ग्वालियर, धार, विदिशा या उपरोक्त सभी। तो इसका आंसर होगा उपरोक्त सभी, क्योंकि ग्वालियर, धार और विदिशा ये तीनों जिले जो हैं वो किसी भी राज्य की सीमा को स्पर्श नहीं करते हैं। क्या दोस्तों मध्य प्रदेश में केवल तीन ही जिले हैं जो कि किसी राज्य की सीमा को स्पर्श नहीं करते हैं? तो इसका आंसर है नहीं। दोस्तों मध्य प्रदेश के 18 ऐसे जिले हैं जो कि किसी भी राज्य की सीमा को स्पर्श नहीं करते हैं। चलिए उन 18 जिलों के नाम हम डिस्कस करते हैं। ग्वालियर, विदिशा, उज्जैन, धार, इंदौर, देवास, शाजापुर, सीहोर, भोपाल, रायसेन, होशंगाबाद, हरदा, नरसिंहपुर, दमोह, कटनी, जबलपुर, मंडला और उमरिया। तो ये 18 जिले हैं जो कि किसी भी राज्य की सीमा को स्पर्श नहीं करते हैं। अगला क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश सरकार के द्वारा कब राजकीय पशु और राजकीय पक्षी घोषित किया गया था? आंसर है 1 नवंबर 1981 को। दोस्तों 1 नवंबर 1956 को मध्य प्रदेश का गठन हुआ था और 1 नवंबर 1981 को मध्य प्रदेश ने अपना 25वां स्थापना दिवस मनाया था। तो 25वें स्थापना दिवस के अवसर पर मध्य प्रदेश की गवर्नमेंट ने राजकीय पशु बारहसिंघा और राजकीय पक्षी दूधराज घोषित किया था। अगला क्वेश्चन है, महासीर को मध्य प्रदेश की राजकीय मछली किस वर्ष घोषित किया गया था? तो दोस्तों महासीर को मध्य प्रदेश की राजकीय मछली किस वर्ष घोषित किया गया था? 2011 में। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश में अनुसूचित जाति के लिए आरक्षित लोकसभा क्षेत्र कितने हैं? तो मध्य प्रदेश में एससी के लिए आरक्षित लोकसभा क्षेत्र कितने हैं? तो इसका आंसर है छह। कितने हैं दोस्तों? छह हैं। कौन कौन से? रतलाम, धार, खरगोन, शहडोल, मंडला, बैतूल। तो ये मध्य प्रदेश के ऐसे क्षेत्र हैं लोकसभा के जो कि एससी यानी अनुसूचित जाति के लिए आरक्षित हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश का कौन सा स्थल 2019 में यूनेस्को की अस्थायी सूची में शामिल किया गया था? आंसर है इसका ओरछा। दोस्तों जो ओरछा है वो 2019 में यूनेस्को की अस्थायी सूची में शामिल किया गया था। बुंदेला राजवंश की राजधानी थी ओरछा और यहाँ पर अद्भुत वास्तुकला है। और दोस्तों इसी को ध्यान में रखते हुए इस ऐतिहासिक धरोहर को अप्रैल 2019 में यूनेस्को की अस्थायी सूची में शामिल किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भीमबेटका को किस वर्ष यूनेस्को की विश्व धरोहर की सूची में शामिल किया गया था? तो भीमबेटका को दोस्तों 2003 में यूनेस्को के विश्व धरोहर की सूची में शामिल किया गया था। भीमबेटका के बारे में डिस्कस कर लेते हैं। तो दोस्तों भीमबेटका जो है वो रायसेन डिस्ट्रिक्ट में है और यहाँ पर आदि मानव के द्वारा बनाए गए जो शैल चित्र हैं वो प्रसिद्ध हैं। यह गुफाएं चारों ओर से विंध्य पर्वतमालाओं से घिरी हुई हैं। इसकी खोज डॉक्टर विष्णु श्रीधर वाकणकर ने उन्नीस सौ में की थी। इन गुफाओं को साल 2003 में यूनेस्को की विश्व धरोहर सूची में शामिल किया गया था। अगला क्वेश्चन है, साल 2011 की जनगणना के अनुसार मध्य प्रदेश की कुल साक्षरता दर कितनी है? आंसर है उनहत्तर दशमलव तीन दो प्रतिशत। 2011 की जनगणना के अनुसार मध्य प्रदेश की पुरुष साक्षरता दर कितनी है? अठहत्तर दशमलव सात तीन प्रतिशत। महिला साक्षरता दर है उनसठ दशमलव दो चार प्रतिशत और सर्वाधिक साक्षरता वाला जिला जो है वो जबलपुर है और उसकी साक्षरता है इक्यासी दशमलव शून्य सात प्रतिशत। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश के किस स्थान में जैन धर्मावलंबियों का तीर्थ बावन गजा स्थित है? तो दोस्तों जैन धर्म से रिलेटेड तीर्थ स्थल बावन गजा किस स्थान पर स्थित है? तो आंसर है इसका बड़वानी। तो दोस्तों जैन धर्म के प्रथम तीर्थंकर थे ऋषभदेव, तो उनकी मूर्ति को पहाड़ को काटकर बनाया गया है कहाँ पर? बावन गजा में। और ये जो मूर्ति है ये बहत्तर फीट की मूर्ति है, तो इसलिए ये बहुत ही प्रसिद्ध है और इसको बारहवीं शताब्दी में बनाया गया था। तो याद रखना है बावन गजा बड़वानी में स्थित है। अगला क्वेश्चन है, रानी लक्ष्मीबाई की समाधि किस नगर में है? इसका आंसर है ग्वालियर। तो ग्वालियर में फूलबाग नामक स्थान है, वहां पर रानी लक्ष्मीबाई की समाधि बनाई गई है। और दोस्तों रानी लक्ष्मीबाई को झांसी की रानी के नाम से जाना जाता था, जिन्होंने अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में या अठारह सौ सत्तावन का जो प्रथम स्वतंत्रता संग्राम था उसमें उन्होंने अंग्रेजों के खिलाफ लड़ाई लड़ी थी। अगला क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश में सिंचाई का सबसे प्रमुख साधन क्या है? तो आंसर है इसका नहरें, यानी मध्य प्रदेश में सबसे अधिक जो सिंचाई होती है वो नहरों के माध्यम से होती है। अगला प्रश्न है, लास्ट प्रश्न है इस लेक्चर का, ध्यान से सुनिएगा। मध्य प्रदेश के किस नगर में मध्य प्रदेश का उच्च न्यायालय स्थित है? आंसर है इसका जबलपुर। कहां पर दोस्तों? जबलपुर में स्थित है। तो 2 जनवरी 1936 को इसे बनाया गया था, लेकिन 1956 में जब राज्यों का पुनर्गठन हुआ तो इसका जो मुख्यालय था वो जबलपुर स्थापित किया गया। इससे पहले नागपुर हुआ करता था। और मध्य प्रदेश उच्च न्यायालय की दो शाखाएं हैं, एक इंदौर में है और दूसरी कहाँ है? ग्वालियर में है। वर्तमान में मुख्य न्यायाधीश कौन है? रवि विजय कुमार मलिमथ। तो दोस्तों ये सभी पॉइंट आप नोट करिएगा। इसके अलावा आप इसका पीडीएफ जरूर डाउनलोड कर लीजिएगा Telegram Channel से, इसका लिंक है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। आपको ये लेक्चर कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। हमारे जितने भी social media प्लेटफॉर्म हैं उन पर भी हमें फॉलो कर लें, सभी का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट लेक्चर में। जय हिंद, वंदे मातरम।